Hardik Pandya के लिए पिछले कुछ महीने बेहद शानदार रहे हैं। धाकड़ भारतीय all-rounder ने न सिर्फ मैदान पर वापसी की बल्कि आईपीएल में एक नई टीम की कमान संभाली और पहली बार में ही अपनी कप्तानी में खिताब जिता दिया। इसके बाद से भारतीय cricket टीम में उनकी शानदार वापसी हुई है और कप्तानी का भी मौका मिला है। ऐसे में अगर कोई ये कहे कि Hardik Pandya अगले एक साल में संन्यास ले लेंगे तो हैरानी तो जरूर होगी। Team India के पूर्व कोच Ravi Shastri ने यह चौंकाने वाला दावा इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका के बीच हुए दूसरे वनडे मैच के दौरान किया। इस मैच के लिए कमेंट्री करते हुए शास्त्री ने ओडीआई फॉर्मेट के भविष्य पर जो बहस छिड़ी हुई है उस पर अपनी प्रतिक्रिया दी और साथ ही साथ यह भी कह डाला कि हार्दिक 2023 विश्व कप के बाद ओडीआई cricket से संन्यास ले सकते हैं। उन्होंने कहा कि आपके सामने पहले से ही ऐसे खिलाड़ी हैं जो चुन रहे हैं कि कौन सा फॉर्मेट खेलना उनके लिए सही होगा। Hardik Pandya को ही ले लीजिए, वह T20 cricket खेलना चाहते हैं और उनके दिमाग में भी यह स्पष्ट है कि वह कुछ और नहीं खेलना चाहते। पिछले 3 से 4 साल में अपनी चोट के कारण परेशान रहे Hardik Pandya ने ज्यादा cricket नहीं खेला है। 2018 तक वह तीनों फॉर्मेट में खेल रहे थे, लेकिन इसके बाद से ही वह सिर्फ वनडे और T20 ज्यादा खेल रहे हैं। इसके बाद भी उन्होंने पिछले कुछ महीनों में T20 cricket ही ज्यादा खेला है। हालांकि Hardik Pandya साफ कह चुके हैं कि उनका ध्यान फिलहाल सिर्फ T20 world cup पर है और इसीलिए वह इसे प्राथमिकता दे रहे हैं। असल में इंग्लैंड के स्टार all-rounder Ben Stokes के एक फैसले ने इस पूरे हफ्ते में cricket जगत को लेकर एक बड़ी बहस में डाल दिया है। इंग्लैंड के टेस्ट कप्तान स्टोक्स ने सोमवार 18 जुलाई को वनडे cricket से संन्यास का ऐलान किया था। स्टोक्स ने कहा था कि ऐसे व्यस्त कार्यक्रम के कारण उनका लगातार तीनों फॉर्मेट में खेलना काफी ज्यादा मुश्किल हो रहा है। इसके बाद से ही अन्य खिलाड़ियों के भी इस राह पर चलने की आशंका जताई जा रही है। साथ ही इसके बाद से ही एक बार फिर से ओडीआई फॉर्मेट के भविष्य को लेकर बहस छिड़ गई है। फिलहाल के लिए तो Team India अभी वेस्ट इंडीज के खिलाफ वनडे सीरीज खेल रही है और Hardik Pandya को उस सीरीज से आराम दिया गया है। किसी को भी नहीं पता कि Ravi Shastri की तरफ से दिया गया यह बयान कितना तर्कसंगत है और खुद पांड्या भी अभी इसके बारे में कुछ खास नहीं सोच रहे होंगे।